दोस्तों, फिर से एक बार कोरोना वायरस के नए वेरिएंट को लेकर दुनियाभर के वैज्ञानिक चिंता में हैं। आशंका है कि यह वेरिएंट पिछले वेरिएंट की तुलना में ज़्यादा संक्रामक हो सकता है। कोविड-19 का यह नया वेरिएंट JN.1 स्ट्रेन के तौर पर दुनिया के सामने आया है। इस वेरिएंट को लेकर दुनियाभर में चिंता जाहिर की जा रही है। भारत में केरल राज्य में इस वेरिएंट का पहला केस सामने आया है। केरल के उन्यासी वर्षीय महिला में इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारी के हल्के लक्षण नजर आए थे। बाद में उन्हें 8 दिसंबर को तिरुवनंतपुरम जिले के काराकुलम के अस्पताल में भर्ती कराया गया। वहां पर आरटीपीसीआर टेस्ट में पता चला कि वे JN.1 से संक्रमित है। फिलहाल अभी उनका इलाज चल रहा है। केरल की स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने कहा है कि कोविड के नए वेरिएंट को लेकर डरने की जरूरत नहीं है। स्थिति पर स्वास्थ्य मंत्रालय की कड़ी नजर है। चलिए तो इस नए वेरिएंट के बारे में सब कुछ विस्तार से जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि क्या है JN.1 variant. ओमिक्रॉन का सब वेरिएंट BA.2.86 को पिरोला के तौर पर भी जाना जाता है। इसी वेरिएंट को JN.1 variant कहा जाता है। इस वेरिएंट का पहला केस अमेरिका में इसी साल सितंबर में आया था। मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक 15 दिसंबर को चीन में इस सब वेरिएंट के सात मामले पाए गए थे। सीडीसी ने हाल ही में एक अपडेट में कहा है कि भले ही वेरिएंट BA.2.86 और JN.1 बहुत अलग लगते हैं, लेकिन स्पाइक प्रोटीन में JN.1 और BA.2.86 के बीच केवल एक ही म्यूटेशन है। चलिए जानते हैं कि स्पाइक प्रोटीन क्या है। इस वायरस की सतह पर छोटे-छोटे स्पाइक्स मौजूद होते हैं, इसी कारण इसे स्पाइक प्रोटीन कहा जाता है। ये वायरस इंसानों के लिए ज़्यादा संक्रामक होते हैं। सीडीसी के मुताबिक कोरोना वायरस को लक्षित करने वाला वैक्सीनेशन JN.1 और BA.2.86 पर भी असर करेगा। ऐसा नहीं है कि टीकाकरण इस वेरिएंट को बेअसर कर सकता है। चलिए जानते हैं कि भारत में एक्सपर्ट क्या कह रहे हैं। दिल्ली के गंगाराम अस्पताल के सीनियर डॉक्टर उज्ज्वल प्रकाश ने इस वेरिएंट के बारे में बातचीत करते हुए कहा है कि इस वेरिएंट को लेकर सतर्कता रखना बहुत ही महत्वपूर्ण है, लेकिन लोगों को घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कहा, आपको अधिक सतर्क रहने की ज़रूरत है। मुझे नहीं लगता कि सतर्क रहने के अलावा और कुछ करने की ज़रूरत नहीं होगी। चलिए जानते हैं इसके लक्षण क्या-क्या हैं। अगर आप इस वायरस से संक्रमित होते हैं तो आप बुखार, नाक बहना, गले में खराश और सिरदर्द जैसी परिस्थितियों से आप जूझ सकते हैं। इसके ज़्यादातर लक्षण गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल दिक्कतों जैसी हैं। डॉक्टरों का कहना है कि ज़्यादातर रोगियों को सांस लेने में तकलीफ होती है। ये संक्रमण आमतौर पर 4 से 5 दिनों के भीतर ठीक हो जाता है। डॉक्टर उज्ज्वल प्रकाश ने ये भी कहा कि अगर आप में भी इस संक्रमण के लक्षण दिखते हैं तो तत्काल कोविड-19 टेस्ट कराएं। चलिए ये भी जान लेते हैं कि इसके लिए क्या सावधानी बरतें।
डॉक्टर उज्जवल प्रकाश ने कहा है कि JN.1 वायरस से निपटने के लिए पहले की तरह ही कोविड प्रोटोकॉल का पालन करें। लोग मास्क पहने और वायरस का लक्षण दिखे तो तत्काल मेडिकल टेस्ट कराएं। अगर लक्षण पॉजिटिव आते हैं तो आप खुद ही क्वारंटीन हो जाए, इससे संक्रमण फैलने से रुक सकता है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें ताकि आप लोगों को इस तरह की वीडियो मिलती रहे।